आज हम सब्जेक्ट है ग्रावी जार और इसमें पढ़ेंगे धर का चुनाओ आजए है कि आप सब online क्लास में इकहटे हो गए होंगे और आपका online क्लास में स्वागत है अब हमपढ़ेंगे आज के सब्जेक्ट है जार का चुनाओ अब देखींगे के घर हमारे लिए बहुत ही आवश्यक है यह तिकाओ और इस्थाई संपत्ती है लेकिन हमें हर वर्ग समाज में रहने के लिए घर आवश्यक है प्रतिक व्यक्ति को घर की आवश्यक्ता होती है चाहे वो है अकेला हो या पूरा परिवार हो पर हमें घर भी आय पर निर्बर रहता है वो भी क्योंकि किसकी कितनी आय है ये आय के अनिसार हम घर का चुनाओ कर सकते हैं घर की इस्ति घर की चुनाओ के बारे में हम जानेंगे कि घर की इस्ति कहां पर होना चाहिए कि घर कहां हो, सडक में हो, नगर में हो, कि कोने में हो, कि किस स्थान पर चुना जाए बाजार पास में पड़े, स्कूल बच्चों का पास पड़े, सदस्यों को आने जाने की सुविधा हो है ना ये सब चीज़े हमें आवरस्या हैं कि सदस्यों को सुवीधा अनसार होना चाहिए घर अब है घर की भूमी घर की भूमी जिस पर हमें अपने घर का निर्मान करना है उसकी भूमी किस तरह की होनी चाहिए पत्रीली होना चाहिए कि चिकनी होना चाहिए कि चिकनी होकर कीचड़ वाली ना हो है ना जहां पर कीचड़ ना जमे अधिक चिकनी ना हो कंग्रीली वाली अच्छी होती है क्योंकि चिकनी जमीन होगी तो कीचड मचेगा और पत्रीली और कंग्रीली वाली जमीन होगी तो कीचड नहीं जमेगा और पानी भी सोशित हो जाएगा अब पढ़ेंगे हम कि घर किस दिशा में होना चाहिए घर का मुख पूरव उत्तर होना चाहिए या फिर पश्चिम में होना चाहिए घर प्रकाश में हो हवादार हो चारो तरब से हवा आती हो प्रकाश आता हो इस तरह का घर हमें चुनाव करना चाहिए फिर घर का पडोश घर का चुनाव करते समय हमें आस पढूस का भी ध्यान रखना पड़ता है कि घर के आस पास इन बस्तूगों का ध्यान रखना पड़ता है जैसे स्वाष्थ की दिस्टी से हमें घर के आस पास हास्पिटल हो है न ताकि हम कोई अगर अचानत बीमार पढ़े तो हम उसे ले जा सकें और कसाई खाना बगर ना हो वहाँ पर मुत्र विसर्जन करने के इस्थान हो इसके स्वास्त के लिए हानी हो सकती है क्योंकि फिर दूसरा है कुसंगती से पर प्रभाव गलत पढ़ता है कि पास पड़ुस कि हम किस पड़ोई में कहां पर रह रहे हैं ज्रता का पड़ुस घर से ऐसे स्थान पर अब हमेला है जहां पर न काश्क्रताई की तीनिय में के तीजय हैं। पास में हूं। आपर जाने के लिए लाग घर अस्पाइल आती सभी पास में होना चाहिए। आप हम देखींरे कि की घर की बनावड कैसी होना चाहिए। घर का नक्षा इंजीनियर से बनवाने को बनवाने को बनता है जैसे नीव नीव टिकाउ होने पर निर्फ़र रहता है लीव लोहा पत्था सिमेंट की बनी होना चाहिए ताकि वहना कभी भूकाम पार कुछ को आप आया है तो हमसे पचा सके पर है प्लेटपॉम पाने अपने घर के अंदर ना आये ऐसा उचा होना चाहिए प्लेटपॉम् अब्धर के सामने ता इस सारा वगी उचा होना चाहिए ताकि दो तीन फुट उचा हो और वार अंदर वाहर वाहर का बारिट का पानी ना आये उसे उचा होना चाहिए तो तीन ने प्लेटपॉम् बीबारे इन पत्खर से बनना होना चाहिए ताकि कभी कोई ऐसी आपता आए तो बना सेन कर सके सारमा और हमारी भी नक्षा हो फटली ते बर्साब ते और हवार फिर है आप शट शट कैसी होना चाहिए शट सपाट वा धलावदार होना चाहिए जैसे शट सपाट होना चाहिए क्योंकि अगर इसमें पानी रिखेगा तो यह अंदर फिल्यक तो हो जा रहा और अतार बनवाते समय अधी ज्यांदत में चाहिए कि छोटी हो अगे दो हो याने उसके शट के अंदर से पानी अंदर ना जागा तो फिर है कि धलावदार शटे वार्टर कूप चोट होना चाहिए और द्यलौ जाट रावदार शर्टे आपकी शलiska कि तमाट होना चाहिए और द्यलावदार ईक पर्ड्श है ए दो प्लेख कंप्त है कंपक क्यों को पर्ट्की बने होनी क्याशा जी अब देखे हमें आगे कि हमें वाईयू का किस तरह कुछ वाईयू बढ़के अंदर आए इसका भी हमें निकाल सके तुमसित प्रबावाले सकते हावा उसका इंटेजाम की देखना पड़ता है है ना तो वाईयू बिजन केंदेगे और इसांगर सुद्ध हवा आ सके तुमसित की दरवाजे का होना बहुत ही आवाज सके और इंटेजाम का इंटेजाम की अच्छी तरह हवा मिल सके और घर की प्रदूसित हवा बाहर जाता है अब है प्रकाश प्रकाश का प्रभन्न जैसे प्रकाश नैसर्विक होता है नैसर्विक से मतलब है कि तूरे का प्रकाश इसलिए बड़े अक्ष्रिटीवा दरवाजे होना चाहिए राग उबड़ार को प्रकाशित कदने के लिए फस्ञें प्रकाश को फिर में उगाना मठटाया है उसके लिए लेकір मुंबशित की आजुतां होको करते हैं अब इसके बार बीदूसली के प्रयोग का भी विकार्जपन नहीं होता है यदी कुला में से दुआ होता है तो यदी सालब को सबस्किवार सबरेंगेखि मफ्रों सब्सक्रिश्म के लिए आनियुश्वण बость से लाज़ाय करने सब्सक्रिशता 건़ मांनिदेग होते होते है हुद्छ बात्रूम में प्लश की रवस्था को सीरे सोचाले हैं और रवस्थाएं मोना अजी चाहिए बड़े कुझोर्गों से निचे वाले जैसे कमोड होना साना या निचे वाले के इस पे अहीं बेटे बनता जैसे कुझोर्गों को सुच्टन हो दो रहता है अच्छा कमः़ा बनाना चाहिए पर हैlle परनी का प्रवंच के लिए हमें नल की जानुद्स होती वाटू में नल, चन में नल जतू चर्में और वाट वेटिन के नाथ वहने के लिवाटा से अगर पढ़ती हैं जैसे कि आज से अधी परोना चर्द से हमको गाटाल रिकोच करना पर दोगा है वैसे ही हमें एक वाट वेटिन के पास नल होना करें पिर है इस्थान का विभाजन, हाँ की विभाजन रखने के लिए हमें जैसे कई सम्रों के आवर्शिता हुची में कैसे मनोरणजन के लिए जहां पर इप्रिया और डेगियो सुना जाते खाना पीड़ा क्या एंगिस्वेटे सारे बरीवाट से बात कर सके फिर विष्याम विभाजन के लिए एक योजन रखना चांदे है लिए इस्था। थांघला के लिए के लेगिस्वेटे बरीवाजन के लिरिए अपना काम कर सकी हुआ है इस नाम कमरे में रहे सी प्रवेश के लिए हमें नहीं होना जाए जो की वह तुम रखस्ता के कमरे में यह संबोड रहा है जब कमरे के सब बात विन्हार खाया है पर दो जर्टेश नाम का प्रवेस्वाब नहीं होना चाहिए। इस नाम गराए में एक से कर लिए। आरों नहीं चाहिए। पर इस योच्छा से अनक परिवार के अंसाफ कमरा क्या आपकता हो। इसे योचेना पराणा चाहिए। पात्रूप। ज़र सोई कर बच्चो का कमरा, र遊戲 सोने का कमरा और स्चवाब। जर्टा कर लागा अब हम आगे देती हिंगे कि क्या क्या वथशतता होना चाहिए। जयसे ex сек word आ है अँआज बदाय के खाने के कमरा। खाने की कमडे में इसी कङुभी स्काहिए कि बैठे गद हाना, खा सके, है लाण बैठे अग रूम हुआ, राय्य रूम में आग बैठ सके बैसने ने का मिले जोबिने का रूमे बि०्यों का कमरा होना चाहिए । क्वाणे का कमरा पनदरह से 12 फित होना चाहिए फिर एक बशुषे टाल राता है है उसके लिए भी नमें खोड़ेक्व पर बहुते हैं उसके लिए होना चाहिए समग्राव में Curve कि अंदो कमटर के में तोले की खबर के लिास गतने करने काूं को यह पिर ने बशुषी गुसर खाना भी होना चाहिए उचित प्रवन्हों चाहिए रसोई घर में आता है इसका गवजन रंट के आपका बहुँस्य को बनाने प्रवाउन्हों जालेगे इसके बाद मैं आपका बहु उपदशी कमरे में तो वहोत करने को च teníaले की आपकी चाले को सता हूं ऒबहुत चाले की ओड़ने कम से कम जगए साहन रजाब में फिर ग्रणी के श्रम की बज़त होता है धर के सामान की देड़ माल रखशा होता है तर और कम खर्ज में आवास का तमाधान को सकेदे अजकर पैसु क्याना सकता सभी को होती है इसलिए हमें कम से कम में बना रेना चाहिए ताकि अच्छा भी बने दिखाओ भी हो और बन भी करते हैं इसके बाद हमें आती है इसकी लाव बहुत देशी कमरे के लाव तो वह जिसी कमरे में लाव है कि कम खर्च में अधिशुविषा फिजूल खर्च पर ने अंधरेड हो सके अधिशुविषा बने फिजूल खर्च में अंधरेड हो सके कम इस्थांगी जर्विवत को फे परिवार बात आये कमार ना पड़े ऐसा बहु देशी कमरा कोना चाहिए आप बच्चों आप यांचे बढ़ें आपका इतने से चाहिए बहु देशी कमरा से हानी क्या होती है वह घ्ल सी कमरा से आप डिनहीं की कमरा स्वास कि प्रपों दे रोगान को बना देते हैं से रोग बना देते हैं ग्राइए कि शंत्रमा का संक्रामक रोगों का प्रपों भी बैर होता है वह कुछ देसी कम्रा स्वास की बिउस्ति पे करे अच्छा नहीं देह लाड़ा है जाज्य है वह सकत्राम को रोगो हो जाते हैं जो और स्वास के अच्छा नहीं हो जाते हैं और पर गरे में सपाइपी करें छाνοिермट कम्रा सब्कारा की सब्सकित प्रम रुझा है और परिवाज जड़ में तंकीन साथ भावना उसकर नहुती है इसलिए हमें पहुन देशी कमरा ज्यादा अच्छा करी माना जाता है घर में प्यप्तिकत कला का प्रजर्शन कम्री अभाव होता है इसके यह हाँ है अब पढ़े ही ग्रै समस्या के कारण सर्ण के कारण आते हैं करते कारण ता के की रद्धी इसतिया की प्रद्धी ऋप्रकारत है सदिख्यान हें यह प्रज plaisक्तिया के फिश्रोणा नहीं देटेटे प्रण आश्या हो नता। और एक कमरे से अधित कमरें की आपड़ती वेक्ष्टियों को रहने के लिए और वार वेक्ष्टियों के साथ रहने के लिए रबर होना पढ़ जाता है मुश्यिक जिसानी में कर देवल में मैं कोतल। सहरों की छेतर में पढ़ा है सहरों में काज भाने सुन गाल।। व्यरुकान विंकतनाई होती लै और एकाकी परिवार के हैं एकाकी परिवार एकी है पड दिवयुर्फ्रेर्श जार और एकी व्यक्ति सवरी पुद्रेवक्वे द्रच लेते आज इस समय में कि व्यक्तिकत आवास की जरूरत है अगर दो होते हैं पड़े बढ़े हो आगा है येकिन उसके परिवास अलग अलग रही के समझते हैं उपना आप होते हैं पिर नौकरी तेसा ते रहे हैं आज बस इच्छा बढ़ा हुआ है जिच्छित लड़के लड़किया नौकर करने की प्रवस्थी बढ़ते ही है और नौकर के लिए तेहरों ना जाते ही हैं तो उस व्यक्तियों को प्रवस्थी हुआ हाल करके वयर्तर में पढ़े जाते हैं बबूसरे जर्वल आवाज करते हैं एसलिआ भी तमस्या पढ़र रही है फिर है आधुनिम बहुतित ताजन, आधुनिम हातन साथिन में है कि वर्टपार बहुतित ताजन जबसी उपलब हो रहे हैं और इनकी संग्जब पढ़ गई अधिक्ता हुन साथा तोप्यों करना चाहता है जो तरुस्त परिवाद करना हो नहीं है इसलिए हमें त्रह समस्य के कारण आधे हैं अब आवास समस्य का निदान के से होता है तो आवास समस्य का निदान भी होनी के कारण है जैते हैं बहु मंदिल का रचलर नहीं है आज का अम देते हैं जगए जगए बहु मंजी बढ़ बढ़ जाते है इसमार के फ़ी त्रोट खोट इस से अपने भी देखें होंगे बच्चों फिर है तम जगए में महा नवरों में मंजीले इमाल पर बढ़ी इमाल ता नियुदा भी जैंख्या नियंत्रन संसंख्या का यंद्रन या वेया है आला के अधिल पढ़े कि कुछ आजी संसान बसक्राइब करते हैं आला के अले के मुझे को कोई अधर नहीं है या एक या दो संसान गालेगी हो लड़ी की मुझा या अधर संसान नहीं चाहता है परिवार में चैसा बढ़ी जान है नहीं है तो ऐसे परिवार भर्थी की मुझा नहीं करते हैं बल्कि आवास अमस्या इसे बढ़ आती है चिंसंख्या निया ग्रण्णा अवन इसे आती गाल अवास इसे बढ़ आती है तेरे भारत पMichवत्की योजना भारत में तबकार बड़ पट्वत्की योजना के तेलाइडाथा प्रसरम की आसा अपजक्त्रम से पिंच्वत्क लुझ norm beautiful और युझा इसे आवास के समसय कुलज्र 143 पट्व दुझ yell तुझ्या हुआ ये तभी आवाज की उचनाएं चलिए चटी योजना मेरी सब्सक्ति की आगया साथ और ग्रामीन भूमी इस प्रादान करी रच्या भरके निर्माई की साहिटा की सब्सक्ति फिर है तामाजिक आवास योजनाएं तामाजिक आवास योजनाएं उनने 180 में आई और कम जो वागों के लिए माने मकान बनाना चुझी करें कम आवालों के लिए उच्छप्पन इसमें योजनाएं आई एक आई उननी 180 में पर उनने सो चौवण में का बढ़वारों इसके बाद मग्द्यावर्ग के लिए उननाएं उनने सो उनसट में पर राज के सफारी करना चार्यों के लिए पर उनने सो चौवण में पर राज करना करना चौवण में पर राज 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 करना ऑवाज और शेहरी विकार्ष निजम हुटको द्वारा ये निगोरсь वृसे मंत्रालन के लिए निगम ने में खोट को दिस這個 किया जो 270 में चाते किया है भी उकार के ये रिन प्रदान करना करता, मुख्यकार था, मुख्यकार क्या था? रिन प्रदान करना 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 कर और जड़ आवाज की वजन आउं करी आवाज की वगस्था करी आवाज की वगस्था बनाएंगे। और इधर बांबे में भी उन्में सो ततन जम्य मद्राश में था तर ये बांबे में एक सो चालूंपस्या मोट ज़नी थी वहां पर इनोने मटार्ण करना तर देना तर अब मद्राश में 56 अब शब्द सतारी जम्य दिख रही और संट्टा में 19 इस यह सब आपको कॉफी में क काई प्रक्स्णों को आपको दूब से देखकर कॉफी में दूब